हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों आज हम आपके लिए लेकर के आए एक बहुत ही स्पेशल सेशन, और वो सेशन आप देख सकते हैं आपके सामने लिखा हुआ है NEET 2024 को पहले अटेम्प्ट में हम किस तरीके से क्रैक करें, मतलब कि ऐसा हम क्या करें जिससे कि NEET 2024, 2022, 2022 और 2024, मतलब कि दो साल में हम नीट की तैयारी किस तरीके से करें जिससे कि हमारा NEET 2024 का एग्जाम बहुत ही धमाकेदार तरीके से अच्छी रैंक के साथ में क्लियर हो जाए। तो यार देखो, सबसे पहले यहाँ पे ये बात जानना बहुत जरूरी है कि हम जिस ईयर की बात कर रहे हैं वो है 2024, 2024, मतलब कि मोटा मोटा दो साल, दो साल तैयारी में हम लगाएंगे, दो साल हम जी जान से इस नीट की तैयारी को देंगे और हम इस दो साल में 2024 का एग्जाम क्रैक करेंगे। अब दो साल की अगर बात आती है तो मेनली वो बच्चा जो कि 11th क्लास के अंदर है, जो अभी अभी 10वीं पास करके 11th क्लास के अंदर एंटर हुआ है, ऑब्वियस ही बात है उसी को भैया 2024 के लिए फाइट करनी होगी। तो सबसे पहले तो ये जान ले कि भैया अभी पूरी स्ट्रेटेजी आपको बताऊंगा किस तरीके से हम 2024 को बहुत अच्छे से फाइट कर सकते हैं। लेकिन वीडियो पे आगे जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए तो आइए यार देखते हैं आ, क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है, हम किस तरीके से दो साल में अपने आप को बहुत बेस्ट तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो यार देखो, बहुत सिंपल सा फंडा है, जैसा कि मैंने आपसे बोल दिया कि एक बच्चा जो कि टेंथ क्लास कंप्लीट कर चुका है और अब वो आया है इलेवेंथ क्लास में। अब वो किस में आया है? इलेवेंथ क्लास में। इलेवेंथ क्लास में वो एंट्री लिया है और उसके सामने टारगेट है NEET 2024 का, राइट। मतलब कि इस सेशन में वो इलेवेंथ कंप्लीट करेगा, 2023 में उसका इलेवेंथ कंप्लीट होगा और 2023 से 2024 वाला जो पार्ट होगा, सेशन होगा, उसमें उसकी ट्वेल्थ भी चलेगी और ट्वेल्थ के साथ साथ ट्वेल्थ के एग्जाम के साथ वो NEET 2024 को भी फाइट करेगा। तो ये यहाँ पर आ, सपना देखने वाला बच्चा जो है वो इलेवेंथ क्लास का बच्चा है जो अभी इलेवेंथ में एंटर हुआ है, ठीक है। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि क्या हम जो टेंथ की क्लास में अभी तक पढ़ चुके हैं, क्या उस बेसिक के साथ, क्या उस बेसिक के साथ हम इलेवेंथ में इंटर हो करके और हम नॉर्मल जो स्कूल लेवल की अपनी पढ़ाई कर रहे थे अभी तक टेंथ क्लास के अंदर, उस तरह की प्रिपरेशन से क्या हम NEET 2024 को क्लियर कर सकते हैं? सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या सर मैं जैसे टेंथ में पढ़ाई करता था उस पढ़ाई को ही कंटिन्यू रखते हुए मैं आने वाले दो सालों के अंदर NEET 2024 को बहुत अच्छे से क्लियर कर सकता हूं? तो देखो यार, बहुत सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं तो जो टेंथ का आपका सिलेबस है बेटा और जो आपका इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास का जो सिलेबस, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का मिला करके जो सिलेबस है, इन सिलेबस के अंदर बच्चों बहुत ही बड़ा अंतर है, दिन रात का अंतर है। सिलेबस में तो वेरिएशन है ही है, साथ ही साथ बेटा यहां पर लेवल, कॉन्सेप्ट और डेप्थ, सब्जेक्ट की डेप्थ का भी डिफरेंस है, अच्छा खासा डिफरेंस है। मतलब आप ये समझ सकते हो कि एक बच्चा जब टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास में आता है तो उसके अंदर बहुत ज्यादा जोश होता है, जोश बहुत होता है, लेकिन उसे ये नहीं पता होता है कि मुझे बेसिकली तैयारी करने कैसे, करनी कैसे, इलेवेंथ क्लास में अपने आप को प्रिपेयर कैसे करना है। तो ये जो मार्जिन है ना टेंथ से इलेवेंथ का, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मार्जिन है। तो अगर आप NEET 2024 को क्लियर करना चाहते हो तो ये जो गैप है ना बेटा, ये जो गैप टेंथ से इलेवेंथ के अंदर जब आप आते हो तो स्टार्टिंग में जोश बहुत होता है, पहले महीने जोश जोश में पढ़ाई कर रहे हो, दूसरे महीने, तीसरे, लेकिन जब तीसरा चौथा दो चार महीने जब निकल जाते हैं ना तो फिर आपको पता चलता है कि भैया जोश जोश में हमको ये समझ में नहीं आ रही है कि हमको क्या चीजें किस तरीके से पढ़नी है, बहुत सारी चीजें ऊपर से निकल जाती है। सिलेबस बहुत वास्ट होता है और हमारी हवाइयाँ उड़ जाती हैं कि भैया डेप्थ, सिलेबस की डेप्थ भी बहुत ज्यादा है, तो सब्जेक्ट की डेप्थ बहुत ज्यादा, तो वो सारी बातें यहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा फेस करने को मिलती हैं। तो ये जो मार्जिन है, ये जो गैप है, इस गैप को फुलफिल करने का जो काम है वो बहुत अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि अगर ये गैप पूरा नहीं हो पाया तो हमारा जो NEET 2024 को पूरा करने का सपना है, क्योंकि ये तभी पूरा हो सकता है जब हमारा इलेवेंथ का बेसिक बहुत स्ट्रांग हो, और इलेवेंथ का बेसिक स्ट्रांग होगा तो जाकर के हम ट्वेल्थ को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे। तो अधिकांश बच्चे तो यार जोश जोश में एंटर तो होते हैं, लेकिन एक महीने बाद, दो महीने बाद उनको पता चल जाता है कि भैया अब चीजें हमारे सर के ऊपर से निकल रही हैं। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि यार इस मार्जिन को पूरा कैसे करें, ये जो ये जो बड़ा सा गैप है, इस गैप को पूरा कैसे करें। तो यार देखो, एक तरीका तो ये कि आपके दिमाग में आ सकता है एक तरीका तो कि क्यों ना हम टेंथ में तो मेहनत करते ही थे, इलेवेंथ में भी मेहनत कर लेंगे, दिक्कत क्या है। तो देखिए मेहनत तो आप कर लेंगे, मेहनत करने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन मेहनत किस तरीके से करनी है, किन चीजों का आपको ध्यान रखना है, कौन सी बुक्स आपको रेफर करनी है इलेवेंथ क्लास के अंदर जो कि आपकी NEET 2024 के अंदर आपको हेल्प करेंगी, कौन सी क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करनी है जो कि आपको NEET 2024 को फाइट करने में हेल्प करेंगी, कौन कौन से मॉक टेस्ट, किस टाइप के मॉक टेस्ट, कैसे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, वो सारी प्रॉब्लम्स आपको यहां पे देखने को जरूर मिलेंगी।
तो अगर खुद अपने लेवल पर तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये सारी चीजें थोड़ी सी मुश्किल हो जाती हैं, हो सकती हैं लेकिन इतना आसान नहीं होंगी। अब आप बोलेंगे सर तो एक काम करते हैं ना, दूसरा ऑप्शन है, आप लोग हमको फ्री क्लासेस देते हो यूट्यूब पे, आप जो हमारी फ्री फ्री क्लासेस देते हो हम उन फ्री क्लासेस को देख लेंगे, हमारा काम हो जाएगा। हाँ बिल्कुल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। लेकिन बेटा आप ये सोचिए कि जो क्लासेस हम यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या उन क्लासेस को देखने के बाद आप प्रॉपर तरीके से सफिशिएंट अच्छे खासी क्वेश्चन प्रैक्टिस आप लगा रहे हो या नहीं लगा रहे हो? डेली का डेली उन क्वेश्चन पे बेस्ड, मतलब उन थ्योरी पे बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस आप कर रहे हो नहीं कर रहे हो? और मान लो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो तो क्या आप उस क्वेश्चन प्रैक्टिस का एनालिसिस, आपने जो चैप्टर कंप्लीट कर लिया उस चैप्टर को आपने कितना बढ़िया से कंप्लीट किया, उसका क्या आप एनालिसिस प्रॉपर तरीके से कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हमारे लिए सबसे बड़ा तो यहाँ पे ये है चैलेंज कि हम फ्री क्लासेस देख करके भी प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन इतना आसान नहीं होगा। और दूसरा, हम जो टेंथ लेवल की पढ़ाई अभी तक करते हैं उससे हमारा काम नहीं चलेगा, ये बात तो श्योर है, तय हो गई है। दूसरा यहाँ पे हमको, ठीक है, तो पहला तो मैंने बताया कि प्रिपरेशन के लिए आपको एक प्रॉपर गाइडेंस की जरूरत है। अकेले आप अपने दम पर करोगे लेकिन आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, आपको पता नहीं चलेगा क्या करना है क्या नहीं करना है। तो आपको प्रिपरेशन के लिए प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, सबसे पहला पॉइंट। फिर आपको गाइडेंस के साथ साथ आपको प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से रेगुलर क्लासेस की जरूरत होंगी। रेगुलर क्लासेस, ऐसा नहीं है कि भैया फ्री क्लास में चार दिन आ रहे हैं, दो दिन छुट्टी हो गई तो भैया उन क्लासेस का कोई मतलब नहीं है। तो मैंने देखा है कि यूट्यूब पर बच्चे क्या करते हैं, फ्री क्लासेस देखते हैं, उनमें बच्चे आते हैं चले जाते हैं, चार दिन आए फिर दो दिन छुट्टी मार ली, रेगुलरिटी नहीं रहती है। तो आपको रेगुलर क्लासेस की जरूरत होगी, प्रॉपर रेगुलर मैनर में क्लासेस की जरूरत है। फिर जो क्लासेस आप ले रहे हैं उन क्लासेस पे बेस्ड, हर लेक्चर पे बेस्ड आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस की जरूरत है। लेक्चर पे बेस्ड आपको क्या करने होंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस। मान लीजिए मैंने आपको पढ़ाया पहला चैप्टर मोल कॉन्सेप्ट, अब मोल कॉन्सेप्ट पढ़ा दिया भैया, ठीक है, लेकिन उस मोल कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद क्या हम खुद अपने लेवल पे क्वेश्चन की प्रैक्टिस अच्छे से कर पा रहे हैं? क्या हमने कुछ रियली में सीखा है, सीखा भी है या नहीं, या फिर हम अंधेरे में जी रहे हैं? तो क्वेश्चन प्रैक्टिस हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जाती है। नंबर चार, क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ साथ हमें प्रॉपरली टाइम टाइम पर होमवर्क की भी जरूरत होती है। हमारे लिए होमवर्क भी बहुत जरूरी है, है ना। मतलब कि बेसिकली क्वेश्चन प्रैक्टिस में होमवर्क वाला सेक्शन भी आपका जुड़ जाता है, होमवर्क के अंदर भी आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस मिलती है। नंबर फाइव, इसके अलावा आप जब पूरी तरह से चैप्टर को प्रिपेयर कर लेते हैं तो आपको मॉक टेस्ट देने होते हैं, क्योंकि मॉक टेस्ट दिए बिना आप ये जज नहीं कर पाएंगे कि आपकी प्रिपरेशन उस चैप्टर की कितनी ज्यादा सॉलिड हुई है। तो ये, और नंबर सिक्स, इसके बाद आपको लगाने होते हैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन, पीवाईक्यूज, पिछले सालों में एग्जाम के अंदर कैसे क्वेश्चन आए हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, ये सारा सिस्टमेटिक तरीके से मैनेज्ड वे में आपको तैयार करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तब जाकर के आप NEET 2024 को बहुत अच्छे से फाइट कर सकते हो। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट, आप जो क्लासेस देख रहे हैं उन क्लासेस को देखने के दौरान आपको डाउट आते ही आते हैं। अब आपने हमारी क्लासेस तो देखी, लेकिन वो डाउट आपके कैसे कैसे क्लियर होंगे? तो डाउट सॉल्विंग का पार्ट एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो डाउट कहां से सॉल्व हो? तो डाउट आपके सॉल्व होने बहुत जरूरी है, क्योंकि डाउट अगर सॉल्व नहीं हुए तो आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे तो आप ऑब्वियसली बात है NEET 2024 में अच्छा नहीं कर पाओगे। तो आपको चाहिए एक प्रॉपर सिस्टमेटिक बहुत ही बढ़िया कोर्स जो कि आपको इन सारी रिक्वायरमेंट को पूरा करके दे। और इन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए डाउटनट आपके लिए लेकर के आया है एक बहुत ही जबरदस्त कोर्स। और जिस बैच में आपको इस कोर्स को तैयार करना, इस कोर्स को आपको, इस कोर्स में जाने के लिए आप जिस बैच में इनरोल होंगे वो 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 बैच है SOORMA Batch. तो डाउटनट आपके लिए लेकर के आया SOORMA Batch NEET 2024 के लिए, जो कि आपके डॉक्टर बनने के सपने को पूरा करेगा। नीट का एग्जाम देते हो आप, उससे डॉक्टर बनते हो, राइट। तो ये डाउटनट आपके लिए बहुत ही शानदार सुनहरा मौका लेकर के आया है। इस मौके को बिल्कुल भी मिस ना करें, एक परसेंट भी। टीचर कौन कौन होंगे मैं आपको बता देता हूं। आपको मनीष सर इसमें पढ़ाएंगे केमिस्ट्री, योगेश सर आपको पढ़ाएंगे बायोलॉजी, पार्थ सर भी आपको पढ़ाएंगे बायोलॉजी, प्रियंका मैम पढ़ाएंगे आपको बायोलॉजी, कामेश सर पढ़ाएंगे आपको केमिस्ट्री और पालीवाल सर आपको पढ़ाएंगे फिजिक्स। ये हमारी NEET 2024 की टीम है जो कि आपको पूरे साल जब तक NEET 2024 का आपका एग्जामिनेशन की बात है तब तक आपको बहुत अच्छे से गाइड करेगी, आपकी हर एक बात का ख्याल रखेगी। तो आप इस कोर्स में ज्वाइन करके अपने आप को बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। अब अगली बात आती है कि इस कोर्स में क्या क्या मिलेगा। तो वैसे तो मैं आपको सारी प्रॉब्लम्स बता चुका हूं, जो प्रॉब्लम्स आपको पढ़ाई करने के दौरान आ सकती हैं, इन सारी चीजों के सॉल्यूशन आपको इस कोर्स में मिलेंगे। लेकिन फिर भी डिटेल लेक्चर्स आपको प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिक डेली होमवर्क होमवर्क आपको मिलेगा ताकि आप अपना एवेल्युएशन कर सको। नॉट्स और टीचर स्लाइड, मैंने पढ़ा तो दिया लेकिन भैया पढ़ाने के बाद में बार बार वीडियो खोल करके थोड़ी नहीं देखोगे, वो तो आपके पास में रिटर्न में टीचर ने जो लिखवा है वो स्लाइड्स होनी चाहिए ना। तो टीचर की स्लाइड्स आपको मिलेंगी। चैप्टर टेस्ट, जैसे ही आपका चैप्टर हो गया तो उसके बाद में उस चैप्टर का एग्जामिनेशन होगा, टेस्ट होगा, ताकि ये पता चले कि आपने उस चैप्टर को कितना अच्छे से पढ़ा है।
सुपर हंड्रेड पीडीएफ, ऐसा पीडीएफ जिसमें आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि गारंटेड आपको नीट एग्जाम के अंदर उस चैप्टर के लिए बहुत अच्छे से तैयार करके रखेंगे। और previous years question most important part, तैयार तो कर लिया सब कुछ, लेकिन ये नहीं पता कि पिछले सालों में उस टॉपिक से, उस चैप्टर से कैसे क्वेश्चन आए, तो वो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फुल डे डाउट सॉल्विंग और साथ ही साथ chapter wise live interaction. Cheater, cheater, teacher जो आपसे होगा, सॉरी माफ करना, टीचर जो होगा वो आपसे लाइव इंटरेक्ट भी होगा। अब बात करते हैं प्राइसिंग की। आप लोगों के दिमाग में निश्चित तौर पर आ रहा होगा कि ठीक है सर कोर्स ज्वाइन करेंगे, लेकिन इसके प्राइस क्या है। तो मैं आपको बता दूं, ये जो कोर्स है बेटा, ये कोर्स आपका फिफ्टीन थाउजेंड का है, पंद्रह हजार का ये कोर्स है, लेकिन लिमिटेड टाइम के लिए, सीमित समय के लिए आपको ये ऑफर में नाइन थाउजेंड तक में पड़ेगा। फोर्टी परसेंट ऑफ पर नाइन थाउजेंड रुपीज में आपको ये कोर्स पड़ेगा। तो थोड़ा जल्दी करिए ताकि आप इस कोर्स को कम प्राइस में परचेस कर सकें। आप अगर इसको कम प्राइस में ऑफर में परचेस करना चाहते हैं तो आपको कूपन कोड सुरमा लगाना होगा। इस कोड को लगा करके आप इसे नाइन थाउजेंड में परचेस कर सकते हैं। आपको इस कोर्स के बारे में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे जा करके बात कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को वहां पे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं इस कोर्स के अंदर। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर गूगल फॉर्म भी मिल जाएगा, वहां पे आप Google फॉर्म को फिल कर लीजिए ताकि आप इस कोर्स के बारे में और भी अच्छे से जान सकें, अपना इनरोल करके अपने आप को इस कोर्स के लिए इंटरेस्टेड दिखा करके इस कोर्स में अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। चलिए तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी और सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, best of luck.